नमस्कार मैं कौशिक मेता आज बात मुल्यों के मानवी अर्विंद्वाइं मनियार की अर्विंद्वाइं मनियार सुराष्ट के राजकोट के ऐसे व्यक्ति विशेश थे सामाजिक अग्रणी थे या राजकिय नेता थे जिसके जाने के बाद उसके जैसे नेता राजकोट को अभी तक महीं विला एक जैन परिवार में जन्म और उसके पिताजी जाने माने रोकेट पुरे गुजरात में वो मशूर थे और वो ही वकिलात का वाइरस मनिया ररिंद भाई में भी आया पहले तो वो राजकोट की धन्मेंदरसी कोलेज में बिये सी हो है लेकिन फिर अमदाज जाके एलेल मी किया और प्रेक्टिस शुड़ू हूँ और वो भी बहुत अच्छी प्रेक्टिस करते थे लेकिन सेवा के गुण बचपन से ही थे वो जनसंग में आये फिर राजकोट मिनसिपाल्टी में इलेक्शन में वो जीत गए फिर जब राजकोट मिनसिपाल कोर्परेशन बना तो पहले मेर बने वो और उसके मेर का काल राजकोट कैसा होना चाहिए अगले 20-30-50 बरस में राजकोट में क्या होना चाहिए उसकी ब्लूप्रिंट उस जमान में उन्होंने रख दी थी क्योंकि यह बात है 75 की वो 1923 में जन्में और 83 में उसका देहान्त हो गया है 50 बरस की उम्र में वोट चल बसे राजकोट के जो विकास का नक्सा उसने खीचा वो आज तक काम आता है आज के भी सासक को या फिर सब ओफिसर्स को आज पानी की समस्य आती तो फुदर पाहदर डेम की योजना भी उस समय बनी राजकोट में जो गटर का पानी का प्रोब्लेंट था वो भुगर्गर्टर की योजना भी उन्हों में शुरू की थी तो बता थे थे कि अब राजकोट का विकास अब अब रफ्तार पकड़ लेगा फिर वो फुजरात विदान सभा में भी एलेक्ट हुए एक टम पूरी काम किया और विदान सभा में जब वो खड़े होते थे लोगों के प्रस्थनों के लेके तो सबको वो सुनना पड़ता थे लेकिन वो फिर हार गए दूसरी इलेक्शन में तब क्या उसने कहा था उन्होंने कहा था अविद भाई ने के मैं जो लोगों का जो चुकादा है जो वर्डिक दिया है वो मैं सीर पे चड़ाता हूं और फिर रमूज में वो बोले थे के लोग अभी भी मुझे गटर साफ करने के काम में देखते हैं लेकिन वो हम करते रहें गए तो पॉलिटिक्स में अपनी हार को किस तरह से लिया जाए ये अर्विन भाई के पास से सीखना चाहिए अटल भीहरी बाचपाई में जब ये उसका उसकी डेथ हो गए अरिंग भाई की वो अमदाबाद साय थे और बीच में एक्सिडेंट हुआ कार का और वो चल बसे तो उसके उपर एक स्मूतिक गंत तयार किया गिया और इसमें उसके विमोचन कारेकरम में अटल भीहरी बात बोली थी कि सेनापती बनने से पहले सहिनिक बनना चाहिए और अरिंग मनियार ऐसे ही नेता थे आज की यूवडी जो किसी भी सेत्र में लिडर बनना चाहती है उसके लिए ये परफेक्ट मेसेज है का आपको नीचे से शुरू करना चाहिए आज पोलिटिक्स की बात ह कोई भी फिल्ड की बात करें आप लोगों को सीधा उपर जाने की बेचे नहीं रहती है वो स्पीट से काम करके उपर जाना चाहते हैं लेकिन ऐसा जिवन में नहीं होता है बहुत संगर्ष करना पड़ता है एक के बाद एक के बाद एक के बाद उपर आपको जाना पड़ता है और फिर आप सिद्धी के सिखर पर जा सकते और इन बाई ने यही बताया मैं तब बहुत छोटा था लेकिन वह परेशन या तो कोई और भी इलेक्षन आता था तो गली- चली जाते थे हॉस्टू हाउस संपर्क उसका रहता था फिर वह एक गली में बेटते थे बोलते थे खुरशी लाओ उसके साथ पात-साथ लोग और भी रहते थे तो सब बाहर खुरसी में बेटते थे और वह बोलते थे कि भाइव आप चाहि कौन पिलाएगा दूसरी जग प्रशाब रहते यह इसे नहता थे चाहे जो भी ओ परपरेशन में उन्हों ने काम किया साथ बरस तक या फिर धारासबह में काम किया या फिर राजकोट नागरीक सर्वकारी बैंक चतिस साल की उम्र में वो चेर्मिन बने थे और राजकोट नागरीक सर्कारी बैंक का एक सुत्र है छोटे लोगों की बड़ी बैंक यह सार्थक सुत्र इसलिए है कि आज इस बैंक में करीब करीब तीन लाख सवासद है और उसके इसका जो धीरान बोलते है लोन वो 2886 करोड है 286 करोड और जो डिपोजिट है वो 4000 करोड 965 करोड तो यह राजकोट नागरीक सर्कारी बैंक पुरे देश में नंबर वन की तरफ पहुंची थी तो उसके पाय में उसके सफलता में अर्विन भाई का भी पुरा पुरा योग दानता है वो स्पोर्ट में भी रूची रखते थे खाने के बहुत सोकिन थे लेकिन पचास बरस की उमर में ही वो चल बसे उसके जाने के बाद उसके नाम पे अर्विन मनिया जनकल्यान ट्रस्ट भी रचा गया और वो करता है सबसे चिसेए मों ब्हुत अच्छा काम करता है सबसे बड़ी बात यह वह अपने विपक्स में भी लोग पुरिया थे, वह तो बढ़ बोले थे, किसी को भी कोई भी बात कहनी हो तो उसके मुँपे ही फ़स्ट बासा में कह देते थे, लेकिन वह लोगों को जीतने की कला भी जानते थे, उसमें माहिर थे, इसलिए अरविद भाई लोग पुरिया थे, पचास बरस उमर, पचास बरस की उमर जाने की उमर नहीं होती है, मेरे ख्याल से वह ज्यादा जीये होते, तो गुजरात के मुख्य मंत्री जरूर बनते हैं, क्योंकि उसमें इतना कौशल ये था, उसकी लिडर्सी पेसी थी, लोगों को साथ चलने की उसकी जो कला थी वो भी बहुत कम दिखने टों मिलती है, हमारे प्रदान मंत्री नरंदर मोदी जब राज कोट से लड़े थे, पहली बार इलेक्षन विदान सबा का जब गुजरात के मुख्य मंत्री बने, तो वो कहीं ओर ठेहरे नहीं थे, सरकीट आउस में नहीं गये थे, लेकिन ये मनि परिवार का बाजब, जनसंग और राज कोट के विकास में क्या प्रदान है, ऐसे मेता मालूम नहीं क्यूं पेदा नहीं होती, लगता तो ऐसे है कि पूरी नसल खराब हो, और एक और भी गुम था, अरिन बैग के, कि वो अगली पेदी को आगे रखते थे, उन्होंने खुशी-खुशी मेर का पद जाने दिया था, कि अब मैं बहुत मैंने काम कर लिया, अब नए लोगों को चांस मिलना चाहिए, अपने आप फुर्षी छोड़ देना आज, कोई भी ऐसी हिमत नहीं करता है, ऐसा विचार भी नहीं करता है, इमत तो बात की बात है, मुख्य मंत्री बनना वड़ा, प्रधान मंत्री बनने की चाह रखते हैं लोगों, मरने की कगार पर आजाते हैं, लेकिन उसकी चाह बनी रहती है, तो ये सीखना है रिन्भाइ मर्यार के पास से, कि कैसे समाज के साथ सबी लोगो को साथ लेके काम किया ले, पॉलिटिक्स अपनी जगा है, लेकिन विकास कैसे किया ले, छोटे लोगों की चिंताओ करते थे, उसके उठान के लिए क्या करना चाहिए, ये सबी बाते एक साथ अरिन भाई के चरित्र में दिखती थी, ऐसे आदमी आज नहीं है, होते तो रा राजकोट के स्वप्न द्रस्टा है, हमारे मुख्य मंत्री विजे वैरुपान, तो ये अच्छी बात है, लेकिन जो रास्ता खीचा था अरिंद भाई ने, उस रहा पर ही राजकोट आगे चल रहा है, ये खुसी की बात है, लेकिन अरिंद भाई होते तो मेरे ख्याल से र उसमें स्थान बेट, तो ये से थे हमारे मनियार, उसकी चेतना को प्रणाब थेंग यू